नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। RecruitMENT वेबसाइट पे आ चुका है। इसमें STAFF NURSE की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। कुल मिला के 22 पद यहाँ पे रहने वाले हैं। नंबर ऑफ VACANCY यहाँ पे 22 यहाँ पे रहेंगी। इसमें BSC नर्सिंग या फिर GNM कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करें। इसके लिए आप सभी लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है medical and health department, office of the district medical and health officer, Sangareddy district, Telangana सरकार द्वारा ये RecruitMENT यहाँ पे आ चुका है। 16 जुलाई 2021 को ये जानकारी ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको यहाँ पे दे दी गई। पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक करें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें और आगे की वैकेंसीज की जानकारी के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें और इसी तरीके से वैकेंसीज की जानकारी आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी वैकेंसी टेबल की ओर। तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी लोग को बताया जा रहा है STAFF NURSE की पोस्ट यहाँ पे ये रहने वाली है। नेम ऑफ द पोस्ट यहाँ पे STAFF NURSE है। कुल मिला के 22 पद यहाँ पे रहेंगे और जितनी भी VACANCY यहाँ पे जो रिलीज़ की गई कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे यहाँ पे रहने वाली है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आप लोगों के लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पे तय की गई, कौन-कौन से कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे क्वालिफिकेशन का कॉलम आप लोग यहाँ पे देख लें। STAFF NURSE की पोस्ट के लिए जितने भी कैंडिडेट्स के पास BSC नर्सिंग की डिग्री है बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें और GNM का डिप्लोमा है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और संबंधित राज्य से आपको नर्सिंग काउंसिल में रजिस्टर्ड होना आपको यहाँ पे ज़रूरी बोला गया है। जितनी भी VACANCY है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है और शुरुआत के एक साल के लिए आप लोगों को यहाँ पे ज्वाइनिंग दी जाएगी, जिसको आगे यहाँ पे बढ़ाया भी जा सकता है। जैसे आपके यहाँ पे परफॉर्मेंस रहती है, आप लोगों की जो ज्वाइनिंग है आगे रिन्यू यहाँ पे कर दी जाएगी। एज लिमिट आप लोग यहाँ पे देख लें तो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे 18 से लेके 34 ईयर्स तक के हैं आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। और राज्य के जो यहाँ पे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और बैकवर्ड क्लास है, 5 साल का एज में रिलैक्सेशन और एक्स सर्विस मैन है तो 3 साल का एज में रिलैक्सेशन और डिसेबल्ड आप लोग यहाँ पे कैंडिडेट हैं तो 10 ईयर्स का एज में आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो अप्लाई करने के लिए सबसे नीचे की तरफ ये एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आपको यहाँ पे दिया जा रहा, जिसमें आपकी बेसिक डिटेल भरी जाएगी, आपकी कम्युनिकेशन डिटेल आपके यहाँ पे भरी जाएगी, आपकी क्वालिफिकेशन की डिटेल आपको यहाँ पे भरनी है और इसके साथ साथ आप लोगों को सारे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे फोटोकॉपी का सेट सेल्फ अटेस्ट करके आप लोगों को भेज देना है।
तो दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है application received from 17 July to twenty second of July. तो 22 जुलाई इसकी यहाँ पे लास्ट डेट यहाँ पे रहेगी। 17 जुलाई से 22 जुलाई तक आप लोग यहाँ पे आवेदन कर दें। और बिल्कुल आप सभी लोग देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे भी आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सिलेक्शन का तरीका यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे मोड आपको बता दिया गया। मेथड यहाँ पे क्या अपनाया जाएगा कि 80 परसेंट जो मार्क्स हैं आप लोगों की क्वालिफिकेशन से आप लोगों के यहाँ पे लिए जाएंगे और 20 परसेंट अगर आपके पास यहाँ पे एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस से लिया जाएगा और इंटरव्यू से भी आप लोगों का यहाँ पे लिया जाएगा। अभी जो यहाँ पे अवेलेबल वैकेंसी है 22 पद यहाँ पे रहेंगी, इन्हीं पोस्ट के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। 22 जुलाई इसकी यहाँ पे लास्ट डेट है, जल्दी से आप लोग जो है अपना आवेदन भेज दें और लाइक कर दें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करके रख लें। कोई भी जानकारी अब आपसे यहाँ पे ना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब कर रेड बटन को आप पे क्लिक करें और स्टाफ नर्सेज की वैकेंसीज की डिटेल इसी तरीके से आगे भी पाते रहे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.